हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको लौकी की बहुत ही टेस्टी मसालेदार सब्ज़ी बनाना सिखाऊँगी। बहुत ही चटपटी है और झटपट बनाई जाती है। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करेंगे। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। Lauki Sabzi बनाने के लिए यहाँ पे मैंने लिया है 250 ग्राम लौकी, उसको अच्छे से कट करके ले लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है एक प्याज। प्याज मैंने मीडियम साइज़ का लिया है और एक टमाटर ले लिया है। तो लौकी को हमने पानी में ही डालना है, नहीं तो ये काली पड़ जाएगी। तो उसके बाद यहाँ पे मैंने एक कुकर को गैस के ऊपर रख दिया है। गैस की आंच यहाँ पे मैंने मीडियम की है। उसके बाद हमें ऐड करना है दो बड़े चम्मच तेल और गैस की आंच यहाँ पे मीडियम रखनी है। गैस तेल जैसे ही गर्म हो जाए, यहाँ पे मैंने डाल दिया है एक चम्मच राई। राई फूटने लगे, उसके बाद हमें ऐड कर देना है आधा चम्मच जीरा और जीरा मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है। गैस की आंच यहाँ पे स्लो कर दी है। उसके बाद हमें ऐड कर देना है चुटकी भर हींग। चुटकी भर हींग डालने के बाद यहाँ पे मैंने एक सूखी लाल मिर्च ऐड की है। उसके बाद हमें ऐड करनी है दो छोटे टुकड़े दालचीनी के, उससे फ्लेवर बहुत ही बढ़िया आता है, तो आप इसे ज़रूर ऐड कीजिए। उसके बाद मैंने यहाँ पे ऐड कर दिया है प्याज जो हमने स्लाइसिस में कट करके रखे थे और उसको हमें एक से दो मिनट के लिए भून लेना है। तो यहाँ पे हमारी प्याज बहुत ही अच्छे से भून के तैयार हो चुके हैं। तो यहाँ पे मैंने एक चम्मच हरी मिर्च, लहसुन और अदरक का पेस्ट ऐड कर दिया है। उसके बाद हम आधा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे। एक चम्मच यहाँ पे मैंने लाल मिर्च पाउडर को ऐड कर दिया है। आपको जितना तीखा पसंद है उसके हिसाब से ऐड कर दीजिएगा। उसके बाद मैंने यहाँ पे एक चम्मच धनिया जीरा पाउडर डाल दिया है और वन फोर टीस्पून जितना गरम मसाला ऐड कर दिया है। अच्छे से मिक्स कर लेंगे और आधी मिनट तक उसको पका लेंगे। उसके बाद यहाँ पे हमें ऐड कर देना है टमाटर जो हमने कट करके रखे हैं। तो यहाँ पे मैंने एक टमाटर ऐड कर दिया है और उसको भी हमें अच्छे से भून लेना है जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए और सारे मसाले अच्छे से पक ना जाए। तो एक से दो मिनट के लिए उसको पका लीजिए ताकि टमाटर भी बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो आप देखेंगे कि हमारा टमाटर और सारे मसाले तेल छोड़ना चालू हो गए, यानी कि मसाले अच्छे से पक गए हैं। तो अभी हमने जो लौकी कट करके रखी है वो ऐड कर देंगे। अगर आप इसमें आलू का यूज़ करना चाहें तो एक छोटा सा आलू को भी कट करके ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने आलू का यूज़ नहीं किया है। तो यहाँ पे मैंने लौकी को कट करके रखा है, वो पानी निकाल के ऐड कर देनी है। तो यहाँ पे मैंने सारी लौकी को ऐड कर दिया है। उसके बाद हम ऐड कर देंगे स्वाद अनुसार नमक और अच्छे से सारी सब्जी को मिला लेना है। और आप देख सकते हैं कि नमक को ऐड कर दिया है। सब्जी को मैंने यहाँ पे मिक्स कर लिया है। यहाँ पे हम पानी का उपयोग बहुत ही कम करेंगे, लेकिन अगर आपको ज़्यादा ग्रेवी वाली सब्जी पसंद है तो आप इसमें थोड़ा सा ज़्यादा पानी ऐड कर सकते हैं। अच्छे से मिक्स कर लिया है और अभी हमें कुकर का ढक्कन बंद कर लेना है। तो आपने देखा है कि लौकी में बहुत सारा पानी रहता है, तो हम पानी को ऐड नहीं करेंगे।
और गैस कुकर को मैंने बंद कर लिया है। हम तीन सीटी लगा लेंगे। तो यहाँ पे कुकर को बंद कर दिया है, गैस को आंच मैंने मीडियम कर दी है और यहाँ पे तीन सीटी लग के कुकर अच्छे से ठंडा हो चुका है और हमारी ये सब्ज़ी बन के तैयार हो चुकी है। तो आप देख सकते हैं कि बहुत ही बढ़िया लौकी की एकदम मसालेदार सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। ऊपर से फ्रेश कटे हुए धनिया पत्ते ऐड कर देंगे और मिक्स कर लेंगे। सब्ज़ी हमारी सूखी बनी है और अच्छे से लौकी पक गई है, लेकिन आपने मैंने पहले ही क्या है, अगर आपको थोड़ी ग्रेवी वाली सब्ज़ी पसंद है तो आप इसके अंदर वन फोर्थ कप जितना पानी डालें, लेकिन ज़्यादा पानी ना डालें, नहीं तो ये पानी वाली सब्ज़ी बन के हो जाएगी। तो आप अच्छे से मिक्स हो गई है और ये हमारी मसालेदार तीन से चार मिनट में बनने वाली ये सब्ज़ी बनके तैयार हो चुकी है। तो गर्मा गर्म आप इसे परोठा, रोटी के साथ सर्व कर सकते हैं। तो अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। हमारी चैनल Gujarati Kitchen Hindi को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आप ये रेसिपी गुजराती में देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल गुजराती किचन को भी सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं ऐसी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।